क्यों सब्सक्राइब क्यों सब्सक्राइब क्यों सब्सक्राइब बेखुदी मैं सनू इसी राग में है उठी गए जो कदम आ गए तेरे चर्नों में हम कान तरद गए से काने सुनने के लिए हूँ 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 मा की लोरी भी गायव हूँ है सिरी गोरी गोरी नगर आरे डीवी दे और दोस्त भगवान को दे रहे हैं जिस्म तो होता है मगर जिस्म में जा नहीं होती जिस्म तो होता है मगर जिस्म में जा जिस्म तो होता है मगर जिस्म में जा नहीं होती उस बच्चे को कौन गले लगाता है जिस बच्चे की मा नहीं होती मा नहीं होती जिसको जुबात है है खदरतने जिसको जुबात है जिसको जुबात है है खदरतने जिसको जुबात है है खदरतने जिसको जुबात है जिसको जुबात है जिसको जुबात है खदरतने वो तो रोके मामा को बुला लेता है वो कैसे मा को आवाज दे जिस बच्चे की जुबा नहीं होती जुबा नहीं होती किसी के हिसे में डर आया किसी के मेरे हिसे में दुका आई मैं घर में सबसे छोटी कमजोर थी मेरे हिसे में सिर्फ मा आई मा आई मेरे दुशमन ने मेरी मौँत सजा रखी थी मेरे यारूं ने मेरी कब्र सजा रखी थी एए मेरे अल्ला एवाहे गुरू ए माता रानी गरीबो नावाज तेरा शुक्र है के मेरे सर पे मेरी मां की दूआ रखी थी मां की दूआ रखी थी के दुनिया में जब इनसा पैदा हुआ उसने अपना लब खोला ये सारे रिष्टे मदहब बाद में जाने है पहले मूसे जिसने मां वोला तुना हाद उपर किसी दी रब बब सरक में इनसा ठीथा पेशक मंदर मस्जित इटादे बुलेशा ये कैना पेशक मंदर मस्जित इटादे बुलेशा ये कैना पेशक मंदर मस्जित इटादे बुलेशा बेटा बैड़ जाओ ये कहता आखरी है मात पिता का दिल ना तोड़ो प्यार भरा दिन उचाए तुम्हारा हो या माबाब का मात पिता का दिल ना तोड़ो मात पिता का दिल ना तोड़ो इस दिल में रभ रहता आजकल जादा चीज वही तोड़ी जादी जादी महबूबा के लिए तो बड़े बड़े प्रेजेंट है लेकिन मां की दवाई के लिए पैसे नहीं है दोस्तों के लिए तो बड़े बड़े होटल है पार्टी है बापको पानी पलाने के लिए हाद भी nationwide मैं नई बोलणा जा तोबा मेरी मारी मैदी बोलणा किसी ती रपमाना मरे आचल के जूले मैं मा मुझे को जूलाती थी मुझे हादों से खिलाती थी महसूस करें यहां से अगर आपके आँख में आसू ना जाए तो बाबो वी कसम गाना छोड़ दो यहां से महसूस करो यहां से नहीं आचल के जूले मैं मा मुझे को जूलाती थी खुद भूगी रहती थी मा मुझे हादों से खिलाती थी बारिश के महसं में पारिश के महसं में मा साया बन जाती थी खुद भी किती रहती थी मा मुझे सुखे में सुलाती थी मुझे सुखे में सुलाती थी भूगी के मारे जब मुझे नीद नहीं आती थी सीने से लगा के मा मुझे लूरिया सुनाती थी सोजा मेरे ला लोरी भी क्या ये शोदा कनन दिल आला ये शोदा कनन दिल आला ब्रिज का उजाला है मेरे लाल से तो सारा जग जल मेलाए बेटी का यह अपर वाले ने औरत को इतना बड़ा मकाम दिया है इतनी तक्रीव उठाने के बाद उसके पैरों में जन्न जन्त हम दिया लेकिन बेटी का ये मकाम है कि जब तक माबाप के घर में रहती है उसका सरनें बाप के नाम से होता है लेकिन जब दूसरे के घर में जाती है तो सरनें बदल जाता है उसके नाम से कहलाई जाती है बच्चे भी उसके नाम से पूझे जाते है और और अवरत जब घर से जाती है कमी गोर नहीं किसी नै कि और अवरत बहन बेटी जब घर से विदा होती है तो माबाब से कहती है जो मेरे नसीब का था वो तेरे हवाले जो मेरे नसीब का था वो अब तेरे हवाले अब मैं दूसरे खर चली मेरे नसीब का मैं वहाँ जाके खाऊंगी इसको महसूस तो को रहो कि मैंने चलती हुई मासूम हवा देखी है मैंने चलती हुई मासूम हवा देखी है और मैंने जन्नत तो नहीं देखी है मा देखी है तेरे अश्क जो बहते हैं कुछ हमसे कहते हैं वो चुप-चुप सहती है हम बहुत कुछ कहते हैं हम बहुत कुछ कहते हैं माना मरे हमारे अतर बाई एक शेयर सुनाएंगे मुझे बड़ा पसंद है अतर बाई जरा से सुनाएं मा के चर्णों के निए जन्नत ही सबको पता है लेकिन मा का मकाम कितना बड़ा है जरा गोर करें माना मरे के उसमा का हमसे एहतराम क्या होगा तोड़ा वालिया बड़ा दीजे उसमा का हमसे दोस्तों एहतराम क्या होगा उसकी गोदी से बढ़कर क्याम क्या होगा और जिसके कदमों के नीचे जन्नत रखी है खुदाने सोचो जरा उसके सरका मकाम क्या होगा किसी की रप आना मरे बेहन की शादी का जब वक्त आया मा की जुदाई ने मुझे कितना रुलाया मुझे कितना रुलाया बेहन की डोली को जब कांधा लगाया मा की अर्थी का मुझे वक्त आया मुझे वक्त आया मुझे वक्त आया वो कमरा वो बिस्तर वो मा का तकिया वो मा का बिछोना अपनी बेटी की शादी के लिए इलतिजा करना गरीबी में चुके चुके रोना याद राता है वो पूजा की थाली वो इद आने वाली वो पूजा की थाली वो इद आने वाली हाई वरब मेरी मा नहीं है कैसी पूजा कैसी इद आने वाली पूजा की थाली रह गई खाली रह गई खाली रह गई खाली एक औरती मुकदर से घरीब हो नहीं होता दोरे तक दीर से लड़का था उसके मस्ताना एक हसीना पे दिल और जान से था दीवाना एक दिन लड़की से बूला वो बनका फर्यादी बुरा नमानों तो ऐजान चाहलें शादी फिर तो लड़की ने कहा दमना बर महबत का फैसला आजी हो जाएगा हकीकत का तब ही समझोंगे तुझे अपने प्यार के काबिल चीरी करसीना मुझे लादे अपनी मा का दिल इतना सुनते ही वो शैतान खुशी से उचला फून करने के लिए मा कमहा से निकला दूर से देखा तो माने तुमा पुकार उठी ऐ मेरे लाल ऐ मेरे बच्चे दूप में कहा फिर रहा है आजा आजा नौकरी मिल जाएगी आजा आजा जो रूखी सूकी है आजा मेरे लाल काला पड़ गया आजा आजा मेरे कलेजे के तुकडे आजा आखाले रोटी मेरे लाल मेरे बच्चे मेरे लाल मेरे बच्चे दूर onsे देखा तो माने तुमा पुका रूठी देर क्यों कर दी मेरे लाल आखाले रोटी हुद ही बन गया वो देख के माको अपना तमाशा माको तकने लगा वो माक के खुन का प्यासा बातों ही बातों में कयामत का मुँ भार गया हाथ बर का छुरा उस मां के जिगर पार गया दिल को लेकर चला वो शादी रचाने के लिए अपनी रूठी हुई मलका को मनाने के लिए दौरते दौरते जालिम में जो ठोकर खाई हाथ से गिर बड़ा दिल मां के दिल से ये सदा आई ऐ मेरे लाल तुझे चोट तो नहीं आई हाथ से गिर बड़ा दिल मां के दिल से ये सदा आई ऐ मेरे लाल तुझे चोट तो नहीं आई कदमों में रख दिया दिल और अपनी महबूबा से ये बोला लो मेरी जान जो मांगा था वो में ली आया फिर तो लड़कीने कहा वाकिए तुसा कोई आशिक के कुर्बान नहीं पर हकीकत में तू शैठान है इनसान नहीं तुझे खबर भी है तुझे खबर भी है अंजाम इश्का क्या होगा तुझे खबर भी है अन्जाम इसका क्या होगा जो अपनी मां का न हुआ वो मेरा क्या होगा किसी ती रभबा ना मरे किसी ती रभबा ना मरे हायो रभबा मेरे गुनाहों की मुझे जो भी सदा देगा ना मरे